कि बन जाएगा क्रोड़ पती अभी ले लो पस्ता होगे भागा जा रहा है पकड़ लो यह ऐसे है कि अब जो विंटरबाइन के जो पहले इतनी अच्छी अच्छी नहीं हो जाती थी अब निकल कर नहीं आ रही है सुजलोन अनर्जी की तरफ से और सुजलोन अनर्जी के वाले पालते रहेंगे और कहीं न कहीं आप उसमें ताने खाते रहेंगे तो इसलिए किसी पे निर्वर नहीं नमस्कार मैं स्वागत करता हूँ आपका अपनी चैनल में जिसका नाम है सार्तक बजार से और आज बात करते हैं सुजलोन अनर्जी की और रतन इंडिया की सर इन सब की बात करने से पहले न एक चीज में आपको यह बता दूँ कि बड़ी बड़ी जो चीजे होती है ना बन जाएगा क्रोडपती अभी ले लो पस्ता होगे भागा जा रहा है पकड़ लो यह ऐसे ऐसे थमनेलों में आपको नहीं फसना है सर इनको चक्कर में आपना क्या होता है कि एक दो दिन अपर सर्किट कोई भी शेर लगा देता है तो उसके अगले दिन से ही ना उस सेरे की बाड़ सी आयाती है अमीर बना देगा क्रोडपती बना यह सर कुछनी होने वाला है इसमें यह तो हो जाएगा कि उनकी जो वीडियो है तोड़ी चल जाती है लेकिन कब तक के लोग उनकी वीडियो देखेंगे इस तरह की मुझे समझ में नहीं जाता किसी को गुमरा मत करो जीवन का एक लक्षे हमारा होना चाहिए और एक मैं आपको और बता दूँ सर कि आपको लोग स्क्रिन सोट लेकर ना डिलिवरी दिखाते रहेंगे इतनी डिलिवरी इसमें उड़ गई है यह उड़ गई वो उड़ गई है मैं आपको पहले भी का था कि जो भी कोई जब हंड़ परसेंट यह उठ रही है तो एक दिन बाद उसका परस्किट खुल क्यों रहा है यह भी सवाल आपके मन में कूदना चाहिए तो ऐसी ऐसी चीजों से बिलकुल दूर हो जाओ और जो भी नियू जा रही है न अच्छी अच्छी उसी से ही शेरों का निर्माण हो कि उसको धानन करने का एक बिजनेस स्टार्ट करने का मन बनाया है यानि कि रतन इंडिया जो पहले इवी सेक्टर में कूद गया था जो इनकी बाइक भी आते है रिवॉल्ट के नाम से और उसमें भी अच्छी प्रगति कर रहा है और ऐसी बाइक है जिसके बारे में बाते जितनी करें उतनी कम है क्योंकि अच्छे फ्यूचर के साथ ये बाइक आ रहे है और सोटी रहती है सर तो रतन इंडिया ने सर बाइक के लिए भी काम किया है अभी हाली में एक नियूज निकल कर आई है कि रतन इंडिया सर जो ड्रोन होते है जो उड़ते हो हमें उसके ऊप पर ये काम कर रहा है और इसका बिजनिस इसने स्टार्ट कर दिया है क्योंकि रतन इंडिया का मानना है कि देश की जो जरूरत है मेक इंडिया जो बन रहा है देश उसमें ड्रोन एक अच्छी सफलता लेकर आ सकता है क्योंकि सर किरसी के छेत्र में खनन के छेत्र में परिव उने स्टार्ट कर दिया यानि कि एक गुड निउस निकल कर रतन इंडिया के लिए आ रही है परमोटर भी सर्फ काफी ज्यादा 74% के करीब इसके अंदर परमोटर भी है आपको ये भी देखना चाहिए जो इसका मिसन है ना तो नई यूग की सुरुआज जो निउस में लिख स्टार्ट किया ना यह चोटा कोई बिजनिस नहीं है सर इसकी डिमानड काफी जाला होती है जहां पर कुछ भी चीजें इससे हो सकती है कहीं कुछ दंगे हो गए वहां पर यह ड्रॉन से आज कल देखा जा सकता है अलग तरीके से ड्रोन एक चीज है जो इसका बिजनिस नह ने बुलंदी तक लेके जाएगा तो यानि कि नई टेक्नोलोजी को लेकर ये नया वर्क कर रहे हैं और इनका मानना है कि जब तक के देश नहीं चीज़े नहीं अपनाएगा तब तक के हमारे देश में अच्छे जो सुरोत होते हैं रोजगार के वो नहीं कुलेंगे और टेक कि जो भी हमारी है ना यह इसलिए बनी है कि हमें समय समय पर ना शुरुवात अच्छी करनी पड़ेगी यानि कि आपने कभी देखा हो कोई जानवर किसी भी तरीके कोई जानवर है वह एक ही चीज़ कर रहा है या कोई कुट्ता है तो गली में भोग रहा है यह यह चीज़ में बदलाओν के ना कुछ भी नहीं बदल सकता यानि कि इस इस चीज रहा है जो सब कुछ कर सकता है कभी-कभी आप ने देकर ना सर आर्मी वालग बाई कुट्अ होते हैं वह तो साथारन कुट्त खुते होते हैं लेकिन उनकी जो डिसिप्लीन है उनकी जो आदत है वो रो तो यानि वो भी सीख जाते हैं यानि कि कुछी भी ऐसी चीज नहीं है जो इनसान या कोई भी जानवर अगर उसे बार-बार वो चीज़े सिखा दी जाए तो वो नहीं कर सकता हो उसको वो जरूर से जरूर करेगा कभी-कभी आपने देखा भी सेर के साथ आदमी खेल रहा है उसे बचपन से उसे ऐसी जाधा सिखा जाती है तो इनसान इन सबसे उपर है जो हर कुछ चीज कर सकता है तो अपने जीवन को हमें एक अच्छी डिसा पर ले जाना पड़ेगा तो बात करते हैं सब सुझलोन अनर्जी के और सुझलोन अनर्जी में काफी दिनों से ना रहा है तो काफी ऐसी नियूज भी इसको निगेटिव के इस तरफ पर लेकर आ चुकी है अभी कुछ दिन पहले भी वीडियो मैंने बनाई थी जिसमें सोलर को ज्यादा अच्छा बताकर विंट टरबाइन को कह दिया कहता कि काफी जैसे हवा की प्रोलम हो जाती है और जो जो उनकी लंबी लंबी बिजली देंगे तो उसमें बड़ी रख रखाव की प्रोलम आएगी तो इस तीज की भी नियूज निकल कर आ रही है तो कहीं न कहीं यह देखा जा रहा है कि जो सोलर के जो शेर हैं वो तेजी के साथ ग्रोथ में लग चुके हैं क्योंकि सर्टमिल लेकिन सर एक अच्छी जो नियूज आ रही है आपको पता है सर यूक्रेन और रूस का यूद हो रहा है अभी अच्छी तरफ थमा नहीं है अभी लोग कह रहे हैं कि यह थम गया बंद हो गया लेकिन अभी भी वहां पर यूज की इस्तिती पैदा हो रही है और उसे देखत यानि कि अब इटली सर जो पहले रूस पर गेस पर निरभरता वो अब विन टर्बाइन पर आ रहा है यह एक पोजिटीव निकल कर सर सुझलोन के शेर में इसलिए आ रहा है क्योंकि यह मनुफ्रेक्ट्रिंग सर वर्ल्ड के लिए भी करसता है इसको देखते हुए एक सरोत निकलती है ना तो एक देश दूसरे देश को देखकर वही समाधान डूनने की कोशिस में लग जाता और खास बात तो यह है कि सुझलोन जो है इंडिया की सबसे बड़ी मनुफेक्ट्रिंग जो कंपनी है उसके लिए पोजिटिव निउस निकल कर आ गई है तो यानि कि सु 12-12 से उपर जा रहा था तब ही मैंने आपको कह दिया था कि अपना 70% जो है प्रॉफिट निकालना चाहिए और लोगों ने सर काफी इसको भी का गलत मुझे बताया कि नहीं यह ऐसा नहीं तो और उपर की तरफ जाएगा तो शेर भी नीचे की तरफ आ गया है लेकिन मैंने को जो राज से निकलता है ना वह पूरे वर्लल से निकलते हैं विंट टर्माइन के जाबी जो नूज आती है वह समझ लेना वह पूरे वर्ल्ड के लिए अगर कर दिया अब उसे देखके जो दूसरे देश हैं वो भी इसकी तरफ जरूर जाएंगे क्योंकि किसी पर निर्भन होना ना देश के लिए भी और इंसान के लिए भी बहुत गलत होता है सर कभी भी किसी के ऊपर निर्भर मत रहे मैं आपको इतना बता दू सर अगर आपके पास पैसे कम है ना अपसोस तो किसी से ले लूँ बिल्कुल भी नहीं उन्हीं पैसों में करिए जो आपको करना है उन्हीं पैसों में संतुष्टी करिए जो मिला है उसमें अच्छा अच्छा करने की कोसिस कीजिए कभी भी किसी के ऊपर निर्भर मत रहना मैं आपको बता दू चाहे वो आपके घर हो, चाहे वो आपके भारवाले दोस्तों, या वो कोई भी हो, अगर आपका काम अच्छा है ना, आप पैसे automatically कमाल होगे, अगर आपने आदर डाल ली, कि मिचे तो घरवाले पालेंगे, तो पूरी जिंदगी आपको घरवाले पालते रहेंगे, और कहीं न कहीं, आप उसमें ताने खाते रहेंगे, तो इसलिए किसी पे निर्वर नहीं होना है, कोसिस करो, कि दूसरों को अपने उपर निर्वर करने के, ट्रिक लेके आओ, क्योंकि एक help भी होती है, जो एक बार बार help की जाती है, वो help नहीं होती है, वो दया होती है, यानि कि आ हमें कुछ नहीं दिखरा, तो help मिलेगी, लेकिन बार बार वाली help ना, आपको बहुत छोटा कर देगी, मैं आपको इतना बतानू, तो help एक या दो बार होती है, और जादा बार जब हो जाए, तो वो दया होती है, और दया के भाव में हमें जिन्दगी नहीं बितानी है, त कि आपने जो भी शेर चुना है, वो फ्यूचर का है, और जब बड़े बड़े देज उस पे काम कर रहे हैं, तो क्यों न हम उसको पर काम करें, तो अच्छा काम कर दिया है, और इटली ने भी अच्छा काम करके एक दिसा दिखा दी है, जो सुझलों में हमें एक अच्छा केंदरित कर रही है, तो सचीटी को आट दिजिए, अपने बच्छों को जाधा सी जाधा प्यार कीजिए, क्योंकि बच्छे आपकी मासुमी के सब प्रेटिंगे, तो फिर मिलेंगा आप से ने वीडियो के साथ, जब तक के लिए, नमस्कार!